C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 9 की द्वितिय भाषा के रूप में हिंदी की पूरक पाठे पुस्तक संचयन काध्वान्यांकन जिसका वाचन कर रही है निवदिता सर्दार प्रस्तुत है पहला पाठ गिल्लू लेखिका महादेवी वर्मा महादेवी वर्मा 1907-1987 हिंदी के महत्वपून काव्य युग छायावाद के कवी चतुष्टय में से एक प्रेव और करुणा से ओत्प्रोथ काव्य गीतों एवं संस्परनात्मक रेखा चित्रों के लिए बहु प्रशंसित भारत सरकार द्वारा पद्मभूशन से सम्मानित उन्हें ज्यान पीट पुरसकार से भी सम्मानित किया गया और वे साहित्य अकादमी की सेलो भी रही प्रमुख कृतिया, नीहार, रश्मी, नीर्जा, यामा, दीपशिखा, ये कविता संग्रह, श्रिंकला की कडिया, निबंध, स्मृति की रेखाय, अतीत के चलचित्र, ये संस्मरन पाठ परिजय, महादेवी वर्माद्वार लिखित, मेरा परिवार, में से चयनित, गिल्लू, एक संस्मरनात्मक गद्धी रचना है इस रचना के माध्यम से पशुपक्षियों के प्रती प्रेम, उनके संरक्षन की भावना उत्पन करने के साथ साथ, उनकी गतिविदियों का सूक्ष्म अवलोकन और उनसे सद्विवार करने की प्रेरणा मिलती है इस पाठ द्वारा पशुपक्षियों को स्वच्छन्द और मुक्त रख उनके स्वाभाविक विकास की भावना को भी प्रोचसाहित किया गया है आई ये सुनते हैं पाठ गिल्लू, प्रिष्ट संख्या, एक से साथ तक सोन जूही में आज एक पीली कली लगी है इसे देखकर अनायास ही उस छोटे जीव का स्मरण हो आया, जो इस लता की सघन हरितिमा में चिपकर बैठता था और फिर मेरे निकट पहुंचते ही कंधे पर कूद कर मुझे चौका देता था तब मुझे कली की खोज रहती थी, पर आज उस लगुपराण की खोज है स्वर्णिम कली के बहाने वही मुझे चौकाने उपर आ गया हो अचानक एक दिन सवेरे कमरे से बरामते में आकर मैंने देखा दो कवे एक गमले के चारों और चोंचों से चुवा चुवल जैसा खेल खेल रहे हैं ये काग भुशुंडी भी विजित्र पक्षी है, एक साथ समादरित, अनादरित, अति सम्मानित, अति अवमानित हमारे बेचारे पुर्खे न गरुड के रूप में आ सकते हैं, न मयूर के, न हंस के उन्हें पितर पक्ष में हम से कुछ पाने के लिए काख बनकर ही अवतीर न होना पड़ता है इतना ही नहीं, हमारे दूरस्थ प्रियजनों को भी अपने आने का मधू संदेश इनके करकश स्वर में ही देना पड़ता है दूसरी और हम कववा और काव काव करने को अवमानना के अर्थ में ही प्रयुक्त करते हैं मेरे काख पुराण के विवेचन में अचानक बाधा आ पड़ी क्योंकि गमले और दीवार की संधी में चिपे एक छोटे से जीव पर मेरी दृष्टी रुख गई निकट जाकर देखा गिलारी का छोटा सा बच्चा है जो संभव अतहा घोंसले से गिर पड़ा है और अब कववे जिसमें सुलब आहार खोज रहे हैं काक द्वय की चोंचों के दो घाव उस लगू प्राण के लिए बहुत थे अतहा वह निश्चेश्ट सा गमले से चिप्टा पड़ा था सब ने कहा कववे की चोंच का घाव लगने के बाद ये नहीं बच सकता अतहा इसे ऐसे ही रहने दिया जाए परन्तु मन नहीं माना उसे हौले से उठा कर अपने कमरे में लाई फिर रुई से रक्त पोंच कर घावों पर पैंसिलीन का मरहम लगाया रुई की पतली बत्ती दूद से भिगो कर जैसे जैसे उसके नन्हे से मुँँ में लगाई पर मुँँ खुल ना सका और दूद की बूंदे दोनों ओर धुलक गई कई घंटे के उपचार के उपरांत उसके मुँँ में एक बूंद पानी टपकाया जा सका तीसरे दिन वह इतना अच्छा और आश्वस्त हो गया कि मेरी उंगली अपने दो नन्हे पंजों से पकड़ कर नीले कांच के मोतियों जैसी आँखों से इधर उधर देखने लगा तीन चार मास में उसके स्निक्ध रोएं जब्बेदार पूंच और चंचल चमकीली आँखे सबको विस्मित करने लगी हमने उसकी जातिवाचक संग्या को व्यक्तिवाचक का रूप दे दिया और इस प्रकार हम उसे गिल्लू कहकर बुलाने लगे मैंने फूल रखने की एक हलकी डलिया में रूई बिचा कर उसे तार से खिड्की पर लटका दिया वही दो वर्ष गिल्लू का घर रहा वह स्वयम हिला कर अपने घर में जूलता और अपनी कांच के मनकोसी आँखों से कमरे के भीतर और खिड्की से बाहर नजाने क्या देखता समझता रहता था परन्तु उसकी समझदारी और कार्यकलाप पर सबको आश्चर्य होता था जब मैं लिखने बैठ सी तब अपनी ओर मेरा ध्यान आकर्शित करने की उसे इतनी तीवर इच्छा होती थी कि उसने एक अच्छा उपाय खोज निकाला वो मेरे पैर तक आकर सर्र से पर्दे पर चड़ जाता और फिर उसी तेजी से उतरता उसका यह दोडने का खरम तब तक चलता जब तक मैं उसे पकड़ने के लिए ना उटती कभी मैं गिल्लू को पकड़ कर एक लंबे लिफाफे में इस प्रकार रख देती कि उसके अगले दो पंजों और सिर के अतिरिक्त सारा लगूगात लिफाफे के फीतर बंद रहता इस अद्भू स्थिती में कभी-कभी घंटों मेज पर दिवार के सहारे खड़ा रहे कर वह अपनी चमकीली आंखों से मेरा कारेकलाप देखा करता भूक लगने पर चिक-चिक करके मानों वह मुझे सूचना देता और काजू या बिस्किट मिल जाने पर उसी स्थिती में लिफाफे से बाहर वाले पंजों से पकड़ कर उसे कुतरता फिर गिल्लू के जीवन का प्रथम बसंत आया नीम चमेली की गंध मेरे कमरे में हौले हौले आने लगी बाहर की गिलहरिया खिडकी की जाली के पास आकर चिक-चिक करके नजाने क्या कहने लगी गिल्लू को जाली के पास बैठ कर अपने पन से बाहर जांकते देखकर मुझे लगा कि इसे मुक्त करना आवशक है मैंने कीले निकाल कर जाली का एक कोना खोल दिया और इस मार्ग से गिल्लू ने बाहर जाने पर सचमुछ ही मुक्ती की सांस ली इतने छोटे जीव को घर में पले, कुटे, बिल्लियों से बचाना भी एक समस्या ही थी आवशक कागज पत्रों के कारण मेरे बाहर जाने पर कमरा बंध ही रहता है मेरे कॉलेज से लोटने पर जैसे ही कमरा खोला गया और मैंने भीतर पैर रखा वैसे ही गिल्लू अपने जाली के द्वार से भीतर आकर मेरे पैर से सिर और सिर से पैर तक दोड लगाने लगा तब से ये नित्यकाक्रम हो गया मेरे कमरे से बाहर जाने पर गिल्लू भी खिड्की की खुली जाली की राह बाहर चला जाता और दिन भर गिलारियों के जुंड का नेता बन हर डाल पर उचलता खूदता रहता और ठीक चार बजे वह खिड्की से भीतर आकर अपने जूले में जूलने लगता मुझे चौकाने की इच्छा उसमें न जाने कब और कैसे उत्पन्न हो गई थी कभी फूलदान के फूलों में छिप जाता कभी परदे की चुन्नट में और कभी सोन जूही की पत्तियों में मेरे पास बहुत से पशुपक्षी हैं और उनका मुझे से लगाव भी कम नहीं है परंतु उनमें से किसी को मेरे साथ मेरी थाली में खाने की हिम्मत हुई है ऐसा मुझे स्मरण नहीं आता गिल्लू इनमें अपवाद्स था मैं जैसे ही खाने के कमरे में पहुँचती वह खिडकी से निकल कर आंगन की दीवार बरामदा पार करके मेज पर पहुँच जाता और मेरी थाली में बैठ जाना चाहता बड़ी कठिनाई से मैंने उसे थाली के पास बैठना सिखाया जहां बैठ कर वह मेरी थाली में से एक एक चावल उठा कर बड़ी सफाई से खाता रहता काजू उसका प्रिय खाद्य था और कई दिन काजू ना मिलने पर वह अन्य खाने की चीजें या तो लेना बंद कर देता या जूले से नीचे फेक देता था उसी बीच मुझे मोटर दुरघटना में आहत होकर कुछ दिन अस्पिताल में रहना पड़ा उन दिनों जब मेरे कमरे का दर्वाजा खोला जाता गिल्लू अपने जूले से उतर कर दोड़ता और फिर किसी दूसरे को देखकर उसी तेजी से अपने घोंसले में जा बैठता सब उसे काजू देयाते परंदू अस्पिताल से लोट कर जब मैंने उसके जूले की सफाई की तो उसमें काजू भरे मिले जिन से ग्यात होता था कि वह उन दिनों अपना प्रिय खाद्य कितना कम खाता रहा मेरी अस्वस्थिता में वह तकिये पर सिरहाने बैठकर अपने ननहे ननहे पंजों से मेरे सिर और बालों को इतने होले होले सहलाता रहता कि उसका हटना एक परिचारिका के हटने के समान लगता गर्मियों में जब मैं दोपहर में काम करती रहती तो गिल्लू न बाहर जाता न अपने जूले में बैठता उसने मेरे निकट रहने के साथ गर्मी से बचने का एक सर्विथा नया उपाय खोज निकाला था वह मेरे पास रखी सुराही पर लेट जाता और इस प्रकार समीप भी रहता और ठंडक में भी रहता गिल्लू के जीवन की अवधी दो वर्ष से अधिक नहीं होती अतह गिल्लू की जीवन यात्रा का अंत आही गया दिन भर उसने न कुछ खाया न बाहर गया रात में अंत की यात्रा में भी वह अपने जूले से उतर कर मेरे बिस्तर पर आया और ठंडे पंजों से मेरी वही उंगली पकड़ कर हाथ से चिपक गया जिसे उसने अपने बचपन की मरनासन स्थिती में पकड़ा था पंजे इतने ठंडे हो रहे थे कि मैंने जाग कर हीटर जलाया और उसे उष्णता देने का प्रयत्न किया परन्तु प्रभात की प्रथम किरन के इस पर्ष के साथ ही वह किसी और जीवन में जागने के लिए सो गया उसका जूला उतार कर रख दिया गया है और खिड़की की जाली बंद कर दी गई है परन्तु गिलहर्यों की नई पीड़ी जाली के उस पार चिक चिक करती ही रहती है और सोन जूही पर बसंथ आता ही रहता है सोन जूही की लता के नीचे गिल्लू को समाधी दी गई है इसलिए भी की उसे वहलता सबसे अधिक प्रिय थी इसलिए भी की उस लगुगात का किसी वासंती दिन जूही के पीताब छोटे फूलो में खिल जाने का विश्वास मुझे संतोश देता है शब्दार्थ सोन जूही जूही पुष्प का एक प्रकार जो पीला होता है अनायास अच्चानक हरीत्मा हर्याली लगु प्राण छोटा जीव चूवा चूवल चुप के से चूप कर चुप जाना और फिर चूना समादरित विशेश आदर अनादरित आदर का अभाव तिरसकार अवतीर्ण प्रकट करकश कटू कानों को न भाने वैली काकद्वय दोका हुए निश्चेश्ट बिना किसी हरकत के आश्वस्थ निश्चिन्थ स्नेक्थ चिक्नर विस्मित आश्चर्य चकित लगुगात छोटा शरीर अपवाद सामान्य नियम को बाधित या मर्यादित करने वाला खाद्य भोजन घोसले नीड रहने की जगा परिचारिका सेविका मरनासन जिसकी मृत्यु निकट हो मृत्यु के समीप पहुँचा हुआ उश्णता गर्मी पीताब पीले रंग का बोध प्रश्ण प्रश्ण संख्या एक सोन जूही में लगी पीली कली को देख लेखिका के मन में कौन से विचार उमडने लगे? प्रश्ण संख्या दो पाठ के आधार पर कवे को एक साथ समादरित और अनादरित प्राणी क्यों कहा गया है? प्रश्ण संख्या तीन गिलहरी के घायल बच्चे का उपचार किस प्रकार किया गया? प्रश्ण संख्या चार लेखिका का ध्यान आकर्शित करने के लिए गिल्लू क्या करता था? प्रश्ण संख्या पांच गिल्लू को मुक्त करने की आवश्शक्ता क्यों समझी गई और उसके लिए लेखिका ने क्या उपए किया? प्रश्ण संख्या चे गिल्लू किन अर्थों में परिचारिका की भूमिका निभा रहा था? प्रश्ण संख्या साथ गिल्लू की किन चेश्टाओं से यह आभास मिलने लगा था कि अब उसका अंद समीप है प्रश्ण संख्या आठ प्रभात की प्रथम किरन के स्पर्श के साथ ही वह किसी और जीवन में जागने के लिए सो गया का आशे स्पष्ट कीजिए प्रश्ण संख्या नौ सोन जूही की लता के नीचे बनी गिल्लू की समाधी से लेकिका के मन में किस विश्वास का जन्म होता है? संचयन अभियाप सुन रहे थे ये ध्वनी पुस्तक वाचन, निवेदिता सर्दार तक्निकी निर्देशन, सतीश लाडे ध्वन्यांकन, अमिता भट्टी और बटी लेंगलिंडो तथा निर्मान एवं प्रस्तुती दाव दयाल चतुर्वेदी प्रस्तुर्वेदी प्रस्तुर्वेदी